दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पर कमेंट्स भी काफ़ी आ रहे थे और मैं सोच रहा भी था कि इस पर वीडियो ज़रूर आना चाहिए कि जो लैपिंग होती है, जो रिबार हम करते हैं, मतलब साइड पे steel यूज़ करते हैं, steel कंटिन्यू तो यूज़ कर नहीं सकते, तो उसमें हम तीन चीज़ें कर सकते हैं, लैपिंग, वेल्डिंग, रिड्यूसर या कपलर जिसे हम बोलते हैं, Coupling बोलते हैं। इन तीनों में से बेस्ट कौन सा है, कौन सा आपको सही रहेगा कॉस्ट के अकॉर्डिंग, या कौन सा सही रहता है अगर हम टेक्निकल वे से देखें तो इस पर कंप्लीट वीडियो होने वाली है। कंप्लीट वीडियो देखना, इसके बाद आपको आइडिया लग जाएगा कि सबसे बेस्ट कौन सा है और सबसे सस्ता कौन सा है। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, प्रैक्टिकल नॉलेज इसी चैनल पे आपको मिलेगा Civil Site Visit पे। तो हम बात करते जाएंगे दोनों तीनों की धीरे धीरे। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट ही करूंगा किससे, हमारा वेल्डिंग से। ये सबसे जो हम बोलें ख़राब चीज़, कॉस्ट एनालिसिस, कॉस्ट की मैं बात लास्ट में करने वाला हूँ। पहले बोलूँ वेल्डिंग जो है, वेल्डिंग ख़राब है, मतलब वेल्डिंग आपको कभी नहीं करनी है। कभी भी अगर वेल्डिंग करो तो उसमें जो हमारी गैस प्रेशर वेल्डिंग रहती है वो बेस्ट रहती है, लेकिन वो भी कॉस्ट अगर हम बात करें तो इंक्रीज़ ही कॉस्ट करती है। जब हम सिंपल वेल्डिंग करते हैं, जैसे आप सामने देख रहे हो, सिंपल वेल्डिंग जब भी हम करते हैं तो होता क्या है, जो steel होता है हमारा, उसकी प्रॉपर्टीज़ काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाती हैं। steel हमारा आता है डक्टाइल, रेजिस्टेंट मतलब टेंसाइल होता है, जब उस पर लोड पड़ेगा वो खींचेगा, लेकिन जब हम उसमें वेल्डिंग कर देंगे तो वेल्डिंग से होता क्या है, वो steel आपका डक्टाइल हो जाता है, मतलब जब फ्यूचर में उस पर लोड पड़ेगा वो एकदम से ब्रिटल हो जाता है, टूट जाएगा। तो कभी भी आपको घर पे, आप घर की construction करवा रहे हो, जहाँ आपको कॉन्ट्रैक्टर बोलता है कि वेल्डिंग करो, वेल्डिंग आपको कभी नहीं करनी है, वेल्डिंग सख्त मना है। अगर वेल्डिंग करते भी हो तो गैस प्रेशर वेल्डिंग करो, अगर वो करने जाओगे वो काफ़ी ज़्यादा महंगी पड़ती है। तो वेल्डिंग हम इस लिस्ट से निकाल देते हैं। तो हमारा बचा क्या, लैपिंग, और हमारा बचा रिड्यूसर या कपलर। इन दोनों में से बेस्ट कौन सा है? देखो बेस्ट दोनों है, लेकिन इसमें क्या होता है, कॉस्ट इंक्रीज़ हो जाती है। अगर आपका सरिया है आठ से बारह एम एम का सरिया है, तो उसमें अगर आप लैपिंग करते हो तो वो ठीक है, उसमें इतना कोई इशू नहीं है। कॉलम में लैप कर रहे हो या बीम में लैप कर रहे हो, लैपिंग होती क्या है जिन लोगों को नहीं पता है, सामने आप देख रहे हो बीम में जो लैप प्रोवाइड किया गया है, मैं आपको सामने दिखा रहा हूँ। तो लैपिंग अगर आप लोग करते हो तो लैपिंग एक्सेप्टेबल है कहाँ से लेके कहाँ तक, छः से छः एम एम का बार है, आठ एम एम का बार है या बारह एम एम का बार है, तो उसमें लैप प्रोवाइड करो। लेकिन लैपिंग जब प्रोवाइड करो तो उसमें आपको क्या करना है, जॉगल जो होती है, मतलब क्या होना चाहिए, अगर ऊपर से लोड आ रहा है तो डायरेक्ट दूसरे सरिये पे वो ट्रांसफ़र होकर नीचे जाना चाहिए, ऐसा आपको प्रोवाइड करना है। उसमें जॉगल जो वर्ड आप सुन रहे हो, जो आपने बेंड देखा होगा, मैं पहले वीडियो ले आया हूँ उस पर, जॉगल क्या होती है, तो आपको प्रॉपर जॉगल प्रोवाइड करना है, फिर उसके बाद ये करना है। फिर हम बात करते हैं जो बीस एम एम का सरिया, पच्चीस एम एम का या बत्तीस छत्तीस ऊपर जो हायर डाया होता है, तो उसमें अगर हम लैप करने जाते हैं तो हमारा अगर जो लैप हम देखें तो मोस्टली फिफ्टी डी हमारा होता है, फिफ्टी इंटू जो भी डाया होगा, तो बीस एम एम का डाया होगा तो हज़ार एम एम हमारा लैप जाएगा।
पच्चीस एम एम का होगा तो एक बारह सौ पचास, ऐसे ऐसे करते लैप बढ़ता जाता है। उससे क्या होता है, कॉस्ट हमारी इंक्रीज़ होती जाती है। हमेशा याद रखना, अगर हम लैपिंग करते हैं तो लैपिंग और वेल्डिंग की कॉस्ट सेम पड़ती है। अगर एक हम लमसम पकड़ के चलें, अगर पूरा मतलब एक दो कॉलम होगा तो उसमें इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं दिखेगा, ज़्यादा परसेंटेज का इफेक्ट नहीं दिखेगा। लेकिन अगर बड़ी, अगर मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बन रही है या ज़्यादा लैपिंग है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इंक्रीज़ हो जाती है। तो इसीलिए हम कभी भी जो हमारा ऐसे भी I S code क्या कहता है, बत्तीस एम एम से जो ऊपर सरिया होगा उसमें आपको लैपिंग नहीं प्रोवाइड करनी है। वो तो टेक्निकल वे से कह रहे हैं, लेकिन ऐसे भी कॉस्ट के वे से हम देखें तो लैपिंग काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इंक्रीज़ कर सकती है। अभी हम बढ़ते हैं लास्ट तरफ, वो है हमारा कपलर, रिड्यूसर या Coupling हम जिसे बोलते हैं। ये इस चीज़ को मैं तीनों में बेस्ट मानूंगा। क्यों बेस्ट मानूंगा? एक तो कॉस्ट के वे में भी सबसे अच्छा है और दूसरा टेक्निकल वे में भी अच्छा है। देखो होता क्या है, अगर कॉलम की बात करें हम तो ऊपर से जो लोड आ रहा होगा डायरेक्ट, जिन लोगों को कपलर नहीं पता है, सामने आप देख रहे हो कपलर होता क्या है, तो ऊपर से क्या होगा, जैसे ही कॉलम पे लोड पड़ेगा वो नीचे वाले बार पे डायरेक्ट ट्रांसफ़र करेगा ऊपर वाला सरिया और लोड हमारा डायरेक्ट नीचे चला जाएगा। तो एक बेस्ट ऑप्शन जिसे हम मानते हैं वो कपलर है। उसमें बस दिक्कत क्या आती है आपकी कॉस्ट में, अगर बात करें, मैं लास्ट में बताऊंगा, लेकिन कॉस्ट सबसे ज़्यादा कम किस में, कपलर में पड़ती है। अगर हम कपलर के कॉस्ट की बात करें, अगर आपको मैं जैसे बोल रहा था कि रेट एनालिसिस बताने वाला हूँ, तो अगर हम सोलह एम एम का बार का Coupling करते हैं तो उसमें आपको पचास से पचपन रुपये लगेंगे एक बार को Coupling करने में, सोलह एम एम का। अगर बीस एम एम का सरिया रहेगा तो उसको साठ से पैंसठ रुपये आपको एक बार को Coupling करने में लगेंगे। अगर पच्चीस एम एम का है तो सौ से एक सौ बीस रुपये आपका लगेगा। अगर बत्तीस एम एम का है एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे रुपये आपको कपलर लगाने में लगेगा। उसमें सब कॉस्ट आ गई, लेबर कॉस्ट आ गई, उसमें हमारा कपलर का कॉस्ट आ गया। और अगर छत्तीस एम एम का है दो सौ, ढाई सौ से आपका दो सौ साठ या सत्तर रुपये उसमें चार्ज लग जाता है। और ये चार्ज डिक्रीज़ भी हो सकता है अगर आपको कपलर सस्ता मिल गया, जहाँ आपके एरिया में जो लेबर कॉस्ट है इसका वो हो गया। क्योंकि अगर छोटी मोटी बिल्डिंग होगी उधर तो हम लैब पे ही जाएंगे, लेकिन एज ए साइट इंजीनियर अगर आपको कॉस्ट डिक्रीज़ करनी है तो coupler is the best option. क्यों? क्योंकि इसमें आपकी कॉस्ट भी कम लगेगी और टेक्निकल वे से देखें हम जो लोड ऊपर से आएगा वो डायरेक्ट नीचे भी ट्रांसफ़र हो जाएगा। जैसा हम लैपिंग करते हैं, लैपिंग में क्या होता है, प्रॉपर से जॉगल नहीं प्रोवाइड की जाती, इधर उधर हो जाता है। और उसमें एक चीज़ आपको वर्क ज़्यादा बढ़ जाता है कि आपको सरिया स्टैगर्ड करना पड़ता है, ऊपर नीचे सरिया करना पड़ता है कि लैप एक जगह पे नहीं आई। लेकिन Coupling के ए, कपल में क्या होता है, आप एक जगह पे भी लैप दोगे, मतलब Coupling करोगे तो चलता है, कोई इतना नहीं है, क्योंकि डायरेक्ट आपका लोड क्या हो रहा है, ट्रांसफ़र हो रहा है, तो उसमें भी इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं रहती है। मतलब हमारी वीडियो का टोटल निचोड़ क्या निकला है, लैपिंग, वेल्डिंग और रिड्यूसर कपलर की बात करें हम, रिड्यूसर जो मैं बोल रहा हूँ वो कपलर को ही बोलते हैं। तो तीनों में से सबसे ख़राब चीज़ क्या है, वेल्डिंग। वेल्डिंग आपको कभी नहीं करनी है। दूसरी लैपिंग आपको कहाँ तक करनी है, लैपिंग आपको प्रोवाइड करनी है अगर आपका सोलह एम एम तक सरिया है, सोलह एम एम से ऊपर सरिया है तो coupler is a best option. क्योंकि आ, लेकिन आपको उसके लिए क्या होगा, वो जो हम चूड़ी बनाते हैं वो चूड़ी बनानी पड़ेगी और कपलर मंगा लोगे। अगर बड़ा प्रोजेक्ट है तो हमेशा आपको कपलर के साथ जाना चाहिए, टाइम के साथ टाइम बदलना चाहिए आपको। और फिर हम बात करते हैं इन तीनों की डिसएडवांटेजेस की। तो वेल्डिंग में क्या होता है, हमारा शरीर डक्टाइल हो जाता है, ब्रिटल सॉरी ब्रिटल हो जाता है और वो टूटने के चांसेस, फेलियर होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाते हैं। वैसे अगर हम लैपिंग में जाए, लैपिंग में क्या होता है, जब हम 16 डाया से ऊपर जाते हैं 25, 20, 32 में, तो उसमें लैप लंबा हो गया, वो कष्ट खर्चा बढ़ा। और जब आप उसमें कंक्रीटिंग करोगे, क्योंकि जब लैप आएगा तो उसको लैप को पूरा सही तरीके से बिठाने के चक्कर में क्या होता है, लैप बिठाया, वो जो स्पेसिंग होगी, जो सरिये के बीच में स्पेसिंग रहती है वो कम हो जाएगी। जब हमारी स्टीरअप या टाइल्स आएंगी तो वो भी जगह ले लेंगी, और जब कंक्रीटिंग होगी तो उसमें ना तो आपका वाइब्रेटर अच्छे से घुस पाएगा, हनी कॉम के चांसेस बढ़ जाते हैं और वर्कमैनशिप काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाती है। तो उस चक्कर में क्या करते हैं, कंक्रीट को थोड़ा वर्केबिलिटी बनाने के लिए ढीला करते हैं, उससे कंक्रीट की स्ट्रेंथ भी डिक्रीज़ होती जाती है। तो लैपिंग के केस में ये काफ़ी चीज़ें देखी जाती हैं कि जो मतलब हनी कॉम और खर्चा ज़्यादा बढ़ जाता है। और कपलर की बात करें, वहाँ आपकी जगह भी बचेगी, क्योंकि डायरेक्ट सरिये पे वो आएगा और वहाँ जगह भी बचेगी, कॉस्ट भी डिक्रीज़ होगी। तो ये चीज़ है, तीनों में ये डिफरेंस है और तीनों का आपको पता चल गया होगा कि बेस्ट कौन सा है और क्या-क्या चीज़ें आपको उसमें ध्यान रखनी है जब भी आप Coupling प्रोवाइड करो। बाकी ये चीज़ देख लेना है, जब भी कपलर लो अच्छी कंपनी का आपको लेना है, इंडिया मार्ट में आप सर्च कर सकते हो, वहाँ से आपको कपलर अच्छा मिल जाएगा। बाकी वेल्डिंग की तरफ आपको कभी नहीं जाना है। दोस्तों ये था छोटा सा वीडियो, आई होप तीनों का आपको आइडिया लग गया होगा कि तीनों में सबसे अच्छा क्या है, कॉस्ट किसकी कम है। और इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रहता है ना, आप ज़रूर कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। इसका मैं ऐसा रहेगा तो एक कॉस्ट एनालिसिस का वीडियो ले आऊँगा कि तीनों में खर्चा कितना पड़ता है। ऐसे तो मैंने आपको लमसम बता दिया इस वीडियो में, लेकिन अच्छे से एक और वीडियो उस पर आने वाला है।